दोस्तों नमस्कार अब आगे बढ़ने से पहले कुछ कहना चाहूं लेकिन ये कहना चाहूंगा कि योगी जी ने आज बड़ी चिंता व्यक्त की मतला जो डेबिटेश चलने लगी है जन संख्या नियन तरण कानून भाई सेंटर में बीजेपी की सरकार है स्टेट में बीजेपी की सरकार है अब ये मुद्दे मना करके छोड़ दिया जाते हैं सिर्फ ये दिखाने के लिए वोट पाने के लिए कि भाईया मुसल्मानों ख़लाब जंग हैं कोई बच्चे ज़्यादा पैदा करते हैं और कांग लगती हैं वाई सिविल कोर्ट मतलब एक कानून था कि सारे अधिकारों को समान सारे नागरिकों को समान अधिकार होना चाहिए लेकिन वो तो लेके नहीं आए लेकिन बस मुद्दा आ जाता है डिवेट्स में चित्रा तरपाठी आज तक पर फर फडाने लगती हैं अपनी ड बहुमत में योगी सरकार उत्रप्रदेश के अंदर पूरे बहुमत में सरकार केंड़ के अंदर भाई मोधी जी लागू करने कानून उनके अंदर हिम्मत है कांग्रेस नस्वंदी लेकर के आई थी तो मोधी लेके आएं कानून हम भी समर्दन करते हैं मैं तो पहला आदमी यहां डिवेट डालना चाहूंगा जो कल उल्टियां कर रही थी चित्रतरपार्थी उसके बारे में आगे पीछे आवाजों को सुनियेगा और महसुस किये जएगा कि किस तरह से फिर से हिंदू-मुस्लिम एजेंडा समान नागरिक सहिंता की बात पीछे से उठाए जा रही ह जो सरकार नपुसक होकर के बहुमत में रहते हुए भी जारी नहीं कर पा रही है ये देखिए इन लोगों की फेक नियूस जहां पर चित्रतरपार्थी भारतियंदा पार्टी की एंकर और निता बनी हुई नजर आ रही है अब समित पात्रा की या किसी प्रवक्ता की जरू चुके हैं पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर सबसे पहले मैं अनुराग भदौरिया जी आपसे ही शुरूबात करते हुए चुंकि बहुत सारे मुद्दों पर आपने निशाना साधा है और तुरंथ हमारे साथ बीजेपी के भी प्रवक्ता तब तक जुड़ जाएंग ले सहते हमार में इसल्ए महें कर आहिकरव घ्रम ऑंसन्क्य हो पा रहा है लेकिं जन संक्या समस्य क्यों से असलिए हो मेंखाल नीच कर पा रहा है इसलिए मिर्जगार यहां पर जादा मूंनिफ हो पा रहाई长 तो आप चाइना को देखिए चाइना में अधिए इस से ते वि कि तरह भारत में भी मौझूदा परिसितियों को देखते वे जनसंख्या नेंदर कानून की जरूरत है चित्रा जी मुझे 30 सेकेंट तो बोले देते तो आपको वी जवाब मिल जाता है दिक्कत है कि आप परिशान हो जाते हो कि कहीं बीजेपी की पॉइंट तो नहीं बन गए मैं तो राष्ट की बात कर रहा हूँ मैं किसी पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ जी मैं जबाब ले लूँगी लेकिन जो खोखला होता है अपने तर्कों के हसाब से ना एंकर पर वही सवाल खड़ी करता है मिस्टा अनुराग बदौरिया ये एंकर पर जो ठीकरा फोड़ने की आप लोगों ने आजकल आदर बना ली है ना एक सिकंड मेरी बात तो सुनिए क्रॉस पेशन मुझे लगा कि आप अच्छी बात की कर रहे हैं आप क्या रहें कि चीन जैसा कानून बनाईए मैंने तो ये सोचा लेकिन आपने एक जगा भी हमायत नहीं की ठीक है लेकिन मैं फिर आपके बोलती हूँ जो अप्ते तर्कों के जर्या कोकला होता है एंकर पर आरोफ वही मरता है चीक है आप अगर देटिवर टिपड़ी करेंगे अन्राग भदार्या जी मैं आप चित्रा त्रपाधी करने के लिए ने बैखिवी हूँ जन संख्या नेंदरर कानूं पर बैखिवी हूँ जिन 19 बच्चों का हमने जिक्र के जराएगवार्ट से वह विज्वन दिखाई है अब बहुत सारी आपको मिल जाएगे गाउं जाओं जाओं तीस तरह के आपको बहुत सारी घटनां मिलेंगे लेकिन इस घटना से आप उरे हिंदुस्तान को नहीं जोड़ सकते इसलिए मैं आप चाहता हूँ मैं कहना चाहता हूँ कि जब इस सत्ता में आए तो क्या कालता नया भारत बनेगा जिश्टर भारत बनेगा हरे को रोजगार मिलेगा देश विकास पर जाएगा हम भी सुगरू बनेगे और आप आपको जनसंक्या पर नियंतर रखना हम सब की जिम्मेदारी बनती है लेकिन आप यह कहके नहीं बसकते जो पहे लिए लिए जो जागरूप नहीं है उनको कैसे बताएंगे आप लोजगार नी देपारे कि जनसंक्या ज्यादा है देश के अंदर में प्रजगा से बाइए जनसंक्या पर नियंतर कैसे होगा एक सलाथ देख जाईए आप आप बान कानून यह बहस आप ने देख लिए होगी बहस के बाद आप खुद देखिए किस तरह से असंतुलित होकर के अपना आपक होकर के चित्रातरपार्टी, राकेशतरपार्टी, असीम बकार, अन्राग भधोरिया, अजयावलो के साथ बहस करने आती है और जन संख्या नेंदरण की बात करते हैं, ये तो मुद्दे बहस के टीवी पर आने भी नहीं चाहिए, बलकि खबर ये आने चाहिए, कि मोदी सरकार और योगी सरकार ने ये फैसला ले लिया है, कि हम ये फैसला समान नागरिक सहिंता लागू कर देना चाहते हैं, और सब ब आगू कर देंगे तो ये बहुत अच्छा होगा, चीजें भी साफ हो जाएंगी, और देश के लिए ना तो कोई मुसल्मान इस चीज से इंकार करेगा, ना हिंदू करेगा, ना सिक करेगा, ना इसाही करेगा, भाई इस तरह के मुद्दे ये लेकर के आते क्यों हैं, केवल इसलिए एक पॉइंट अब व्यू अपने भक्तों को दिखाने के लिए कि योगी सरकार इतनी सकते, मतलब कोई भी बिल लेके आने से पहले चड़चाएं चलने जरूरी है, आग लगाना देश में जरूरी है, अरे आपकी हमत तो लेया हो ना, डिवेट के बल इसलिए ना पाए, वहाँ चितरतर पार्टी समानवादी पार्टी का डंका एक बाप के 19 बच्चे बस इसी वहसे पड़ी हुई है, कभी चितरतर पार्टी ने अगनी वीरों के बारे में बीरोसगारों के बारे में बात की, ना, अब तो सुधिर तीहाड़ी भी ने के साथ मिल नमस्कार जहन दोस्तों